बारिश हो रही थी, सब्जी लाने भी नहीं गए, मतलब थकान थोड़ी बहुत। Hello good morning. तो सुबह सुबह ये बच्चों का फिर से मैं बना रही हूँ तीर और धनुष। एक्चुअली इनका धनुष लाते लाते ही टूट गया था, तो बोला था मम्मा मैं टूट गया, तो मैंने कहा लाओ बना दूँ। तो फिर बड़े जुगाड़ों से मैंने, मेरे पास ये लकड़ी रखी हुई थी और बस बना दी हूँ। और आजकल बरसात का टाइम चल रहा है, बहुत सारे मच्छर हो गए हैं, तो यार सब लोग सेफ रहिएगा मच्छरों से बच के। और यहाँ पे मैं चीकू और अर्नव दोनों के लिए धनुष बना दी हूँ, बो एंड रेबो, सॉरी इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, बो एंड एरो, यस। तो यहाँ पे मैं टांग दी हूँ दोनों लोग का, राम और लक्ष्मण का। शंकी भाई आप यहीं आराम कर रहे हैं सुबह से, दोपहर हो गई, आप हिलने का नाम नहीं ले रहे हैं चंकी भाई। मंकी भाई भुट्टा उट्टा कहाँ से खा रहे हैं? झोला दे दो जी, भुट्टा ले आए मंकी हम लोग के लिए भी। तो आज आ गए हैं यहाँ पे मंकी भी, और बगल में ही भुट्टे का इन्होंने लगा रखा है, थोड़ा सा बोया था भुट्टा अंकल जी ने। तो अंकल जी की भुट्टे की तो आज दावत हो गई है, इन बंदरों ने तो तोड़ तोड़ के उनके भुट्टे की आज दावत कर ली। मैंने कहा मैं झोला दे रही हूँ, मेरे लिए भी जहाँ से भुट्टा ला रहा हूँ मेरे लिए भी ला। मेरे को तो माइंड ही नहीं आया कि ये भुट्टा कहाँ से ला रहा है, बाद में ध्यान चढ़ा मुझे। तो ये माता की मैं गोद भरने के लिए ये चावल निकाली हूँ और माता की गोद भराई करने के लिए, पर मैं भर नहीं पाई। इसकी जो कहानी है, जो इसकी स्टोरी है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। पर मेरा बहुत मन था, मैं बहुत सालों से सोच रही हूँ पर नहीं भर पा रही हूँ। लेकिन ये है कि माता रानी के नाम से निकाल दी हूँ और ये इनके हाथों से मैं भिजवा दूँगी बाद में इसको कंप्लीट करके। यहाँ पे हम लोग जा रहे थे मार्केट, कुछ जो चीज़ें लेनी थी घर की, तो बोले कि तुम भी चलो क्योंकि मैं लाता हूँ तो तुम्हें थोड़ा बहुत इधर उधर रहता है। तो मैंने कहा चलिए ठीक है आज मैं भी चलती हूँ। तो फर्स्ट टाइम ही हम जा रहे थे, पर जाते जाते हम लोग वापस आ गए। इनकी गाड़ी रास्ते में पंचर हो गई, तो मतलब घर से थोड़ी दूर गए थे, हाँ, तो पैदल चल के आ रहे हैं बच्चों को लेके। हाँ क्या आज घूम घूम माल दे रहे हो, मैं या माल दे ले रहे हो। तो बस आ गई हूँ घर। और इधर से इतनी ठंडी ठंडी हवा आ रही, मतलब घर पे आए तो थकान जैसी लग रही थी, मतलब उतने दूर पैदल चल के आए तो, पर आए जैसे ही आए तैसे इतनी ठंडी हवा लग रही थी, जैसे ये शटर खोली हूँ इतनी ठंडी ठंडी हवा, मतलब थकान थोड़ी बहुत जो लग रही थी उतने दूर पैदल चल के आई हूँ तो मतलब मिट गई, अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे देखो तो इनकी गाड़ी पंचर नहीं हुई थी, किसी ने हवा निकाल दिया था या खुद से निकल गया था। तो फटाफट से हम लोग फिर से आ गए मार्केट, और मार्केट में आके मैं जो कुछ चीज़ें हैं वो फटाफट से ले लूँ और फिर चलूँ घर, क्योंकि काफ़ी लेट हो गया है। घर से ही 8 बजे के बाद से निकले हम लोग।
तो ये 4 तारीख की वीडियो है जिसमें मैं mirchwani बना रही हूँ। तो चलिए चलते हैं। तो अगेन mirchwani जा रही हूँ बनाने। तो ये बड़ी ना तीखी वाली मिर्ची है। मैं तो सोच रही थी थोड़ी हरी हरी मिर्च मंगाऊंगी, पर ये डार्क हरी वाली बहुत तीखी है। खैर क्या करूँ, पतिदेव हमेशा mirchwani मांगते रहते हैं, तो मैं इसी का बना दे रही हूँ और टाइम नहीं है मेरे पास। तो सबसे पहले ढेर सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो मैं आपको जुड़वा देती हूँ क्या क्या है। ये ना धनिया का ये धनिया है, तो इसको मैं ऐसे ही पीस ली हूँ और आप भून के भी पीस सकते हैं। ये है अजवाइन, ये है पचफोरन और ये है जीरा, और इसमें है खटाई, अच्छे से ग्राइंड कर ली हूँ आज। ये है गरम मसाला और ये है नमक और ये हल्दी। तो फटाफट से चलते हैं बनाने। तो सबसे पहले पचफोरन ही मैं डालूँगी और आज इसमें लहसुन भी मैं थोड़ा ऐड कर रही हूँ। मोटे मोटे लहसुन है मेरे, थोड़ा खाने में देख अच्छा लगे। और इसको कूट ली हूँ हल्का सा। और मैं अदरक नहीं मिला रही हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी इतना कड़वा है मिर्चा, मतलब इतना तीता है कि अदरक डालूंगी तो और <laughs> कड़वा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मेरा ये पड़ गया है और इसको ऑयल गर्म होने देती हूँ। फिर इसी में सीधे मैं जीरा डालूंगी पहले और धनिया। तो पहले धनिया पड़ेगा फिर जीरा पड़ेगा। तो इसी में मैं इसको भी डाल देती हूँ। ये गया धनिया और ये आधी चम्मच से कम जीरा चली गई या चला गया। <laughs> अरे भाई, तो ये अच्छी तरीके से लाल हो गया है। फटाफट से इसी में अजवाइन डाल दूँ तो ये भी हो गया। और अब इसी में मैं डालूँगी, पहले तो लहसुन डालूँगी क्योंकि लहसुन थोड़ा सा कच्चा होता है। ये डालूँगी, तब तक ये हल्का हल्का पकेगा क्योंकि लहसुन टाइम लेता है हमेशा। और अब इसी में जाएगा गरम मसाला। तो सब कुछ पड़ गया है और सीधे अब डालते हैं मिर्चा। तो भैया खास खास के सब लोग पागल हो जाएंगे, इससे पहले मैं ढक दूं। इसको लाल कर लेती हूँ। तो हल्का फुल्का हो गया है लाल, और इसी में डाल दूँ पहले नमक ताकि ये गलना स्टार्ट हो जाए।
नमक चला गया और इसी में मैं डाल दूँगी हल्दी, और इसी में चली गई ये खटाई। तो खटाई मेरी बहुत अच्छी तरीके से महीन है आज, तो मुझे और कुछ इसमें डालना नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा ही पानी डालूंगी आज। तो ये आधा ग्लास पानी है और गया इसमें। तो मैं हींग नहीं डाल रही हूँ, एक्चुअली जो हींग है वो मेरी खटाई में ऑलरेडी पड़ी होती है, हींग और नमक, तो इसलिए मुझे नमक भी थोड़ा कम ही डालना पड़ता है और हींग डालती नहीं क्योंकि खटाई में पड़े होते हैं। तो इसको ढक के थोड़ा पका लेती हूँ। तो ये देखिए पक्के हो गया रेडी। फटाफट से थोड़ा इसका मैं निकाल दूँ हलवा, ताकि ये ज़्यादा इसमें जो तीतापन है वो कम हो जाए। जब इसका बीज निकल जाएगा तो कम हो जाएगा। तो फाइनली ये हो गया, अब इसको डिब्बे में करके रख दूँ। Hello good morning. तो सुबह हो गई है और आज है 5 अक्टूबर और दो एक दिन मतलब अष्टमी का ब्लॉग भी है मेरे पास, मैं शेयर कर दूंगी। थोड़ा सा ही क्लिप है, बस मार्केट गई थी कुछ सामान लाने के लिए, तो वो ब्लॉग इसी में मैं ऐड कर दूंगी। और आज है 5 अक्टूबर और कल रात में मेरी तबीयत <laughs> 4 तारीख को मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी, इतनी ज़्यादा ख़राब थी कि मेरे सर में इतना दर्द हो रहा था। और ये भी चले गए, इनके फ्रेंड बुला लिए कि मतलब आओ थोड़ा सा मतलब मिलने उलने के लिए, तो ये भी चले गए थे। और उसके बाद से मेरा सर इतना भयंकर दर्द होने लगा कि इतनी उल्टियाँ, मुझे 2 बार उल्टियाँ हुई। उसी में चीकू इतना तंग कर रहे थे, हगना इतना तंग, मैं किसी को संभाल नहीं पा रही थी। फिर रात में ये आए लगभग 9 बजे, हाँ लगभग 9 बजे ये आ गए थे। फिर थोड़ा मुझे देखिए, थोड़ा सा मैंने कहा ऑयल लगा दीजिए मेरे सर में, थोड़ा सर दबा दीजिए, भयंकर दर्द हो रहा। तो मैं दवा नहीं खाती हूँ क्योंकि मुझे ना दवा खाने का ये मतलब है ना कि उससे साइड इफेक्ट शरीर में कहीं ना कहीं जाएगा तो होगा ही, इसलिए मैं अपने आप को बर्दाश्त करने की कोशिश करती हूँ। मैं सोचती कि आज ही की रात तो है, कल तो सर दर्द ठीक ही हो जाएगा, तो इस वजह से मैं दवा नहीं खाती हूँ। एक दिन जितना भी छटपटा लूँ छटपटा लेती हूँ, तो इसी वजह से दवा नहीं खाती हूँ। और मैं कल 2 बार उल्टी की, फिर रात में उल्टी उल्टी करने के बाद फिर मैं सोई और मेरा गला भी बहुत ख़राब हो गया था रात में। फिर सोई और सुबह हो गई है, तो फिर रात में तो खाना बनाई नहीं थी, जो बासा वगैरह बचा था वही बच्चे इनके और ये मेरे हस्बैंड सब लोग खा के सो गए थे। सुबह उठते ही 7:30 बजे, अभी नहीं बजा है 7:30 बजे का टाइम, तो सुबह उठते ही मैं दाल चढ़ा दी हूँ। और घर में सब्जी कुछ नहीं है, कल बारिश हो रही थी, सब्जी लाने भी नहीं गए थे। तो ये परवर पड़े हुए हैं और आलू नहीं है, तो परवर का मैं चोखा लगा दूंगी। और इधर मेरा चाय भी रेडी हो गया, तो फटाफट से चाय लेके चलते हैं और चढ़ा दूँ, परवर हो जाए, क्योंकि बिना आलू का परवर बनेगा नहीं, तो उसका ऑप्शन यही है कि चोखा बन जाए तो चोखा बना दूंगी। तो चलिए मिलते हैं फिर थोड़ी देर बाद।
यहाँ नहा के मैं आ गई हूँ, तो खाना भी बन गया है। और यहाँ पे अर्नव को मैं थोड़ा सा पढ़ा रही हूँ क्योंकि इनके हाफ ईयरली एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो तैयारी करवाना ज़रूरी है।
तो बच्चे उधर सोए हुए हैं और बज रहा है 1, और ये गए हैं अपनी स्कूटी को सर्विसिंग कराने के लिए। और सुबह खा पी के सब लोग हो गए हैं, मतलब सब लोग खा पी चुके हैं। और मेरी तबीयत कल बताई थी ठीक नहीं थी, और जिसकी वजह से आज थोड़ा सा वीकनेस लग रहा है, तो बस मन भी नहीं ठीक है मेरा मन कुछ और आजकल डार्क सर्कल मेरे पड़ गया है। मैंने कहा आप सबसे कुछ बात कर लूँ यार। आजकल मैं वीडियो वगैरह जो है थोड़ा सा अनएक्टिव हो गई हूँ, थोड़ा सा एक्टिव नहीं हूँ, ज़्यादा टाइम पे नहीं डाल पाती हूँ, प्लस ज़्यादा वीडियो नहीं डाल पाती हूँ रेगुलरली। उस सब की वजह ना कि मैं मतलब ऐसा नहीं हूँ कि मैं दुखी हो गई हूँ कि हाँ यूट्यूब के थ्रू मुझे कोई वो नहीं मिल रहा है, पुश नहीं मिल रहा है या मेरे सब्सक्राइबर नहीं है, ये सब कोई ऐसी वजह नहीं है। अभी तो वजह है खुद एक्चुअली मैं थोड़ा सा इधर बच्चे हैं और इधर थोड़ा सा इंसान खुद भी अपने कुछ चीज़ों से परेशान रहता है। वैसे मैं ऐसा कभी नहीं करती थी, और फर्स्ट टाइम कुल मिला जुला के मैं थोड़ा सा मेरा दिमाग कभी थोड़ा सा अजीब सा चल रहा है। मैं खुद चाहती हूँ कि मैं रेगुलरली वीडियो डालूँ, और लेकिन अभी ना मैं पूरा इसमें परेशान हूँ कि मैं क्या डालूँ। मतलब अभी मैं सोच रही हूँ कि कैसे वीडियो अच्छी अच्छी डालूँ ताकि मेरे जो सब्सक्राइबर है वो बढ़ें। तो इन सब के सोचने के चक्कर में और उसको बेहतर बनाने के चक्कर में मेरे वीडियो रेगुलरली नहीं आ पा रहे हैं। और कुछ कारण थोड़ा सा बच्चे भी हो जाते हैं तो थोड़ा सा इंसान को एडिटिंग वगैरह करने में थोड़ी सी आगे पीछे दिक्कत हो जाती है। और समय के साथ साथ जो है यूट्यूब पे और भी लोग होते हैं जो हमसे जुड़े होते हैं, उनकी भी वीडियो देखना हमारा फ़र्ज़ बनता है, तो उनकी भी वीडियो देखो, रिप्लाई करो उनको, तो फिर कहीं ना कहीं टाइम थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा रह जाता है टाइम वीडियो को एडिट करने का, मतलब मिनिमम वो टाइम रह जाता है। खैर ज़्यादा बात नहीं करूँगी, चलिए मैं अपने ब्लॉग की, अब तो बज रहा है 1, और यहीं पे मैं ब्लॉग की अपने ख़त्म कर रही हूँ अपने ब्लॉग को। ब्लॉग ज़्यादा लंबी नहीं करूँ क्योंकि आज नहीं है कुछ दिखाने के लिए। तो चलिए मैं ब्लॉग की कर रही हूँ पेंडिंग, अगला बार जो ब्लॉग रहेगा वो कल रहेगा।
तो कल देखिए मैं क्या करती हूँ क्या नहीं करती हूँ। तो चलिए अपने ब्लॉग की मैं कर रही हूँ एंडिंग। आप सबको मेरा ब्लॉग अच्छा लग रहा हो यार तो खुल के बोलो ना, एक लाइक करो और नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करो। और आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, यही मेरी दिल से कामना है कि आप लोग यार हमेशा खुश रहो। और मेरा चैनल चले ना चले, आप लोग हमसे जुड़े रहें, खुश रहें, क्योंकि यार चैनल ना चलना ना चलना कोई बड़ी बात नहीं है यार। मुझे इतने लोग दोस्त मिल गए हैं, मेरा टाइम कट रहा है और मेरे इतने प्यारे प्यारे यूट्यूब फैमिली बन गई। फैमिली से बड़े पैसे और कुछ होते हैं क्या? बस फैमिली मिल गई है, इतना ही मेरे लिए बहुत काफ़ी है। और वो फैमिली महसूस करती है क्या है क्या नहीं है, उससे बड़ा कुछ नहीं है मुझे। और मैं इस यूट्यूब पे तो आई थी, बस दो ही एक कारण था इस यूट्यूब पे आने के लिए, वो कारण भी मैं कभी शेयर करूँगी। तो चलिए ब्लॉग की करूँ ending, bye bye, take care.